हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the future coaching पर। मैं विवेक आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक और वीडियो। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Reasoning का एक टॉपिक। जैसा कि आप जानते हैं, पिछले कल वाला जो वीडियो है उसमें हमने रैंकिंग टेस्ट डिस्कस किया था, उसमें हमने बेसिक क्वेश्चन और उसके साथ साथ कुछ हमने उसके कंसेप्ट भी जाने थे। तो उसी को कंटिन्यू करते हुए आज भी हम आपके लिए रैंकिंग टेस्ट का एक और पार्ट लेके आए हैं और ये हमारा लास्ट पार्ट रहेगा, यानी कि दो पार्ट्स में हमारा जो रैंकिंग टेस्ट है उससे जितने भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम्स में वो सारे के सारे हमने कवर कर लिए हैं। बेकार में हम चैप्टर को खींचते रहे, बहुत ज्यादा खींचते रहे, उसमें कोई फायदा नहीं है। देखिए, कम समय में अगर हम ज्यादा समझते हैं तो चीजें बेनिफिशियल होती हैं। अगर हम ज्यादा समय में कम चीजें समझेंगे तो हमें समय खराब करना पड़ेगा। तो हम क्या, हमारी कोशिश यही है कि कम से कम चीजों में हम आपको ज्यादा से ज्यादा चीजें समझा दें। तो Reasoning की हमारी क्लास है, किस किस एग्जाम के लिए बेनिफिशियल रहेगी, चाहे आप Ssc का कोई एग्जाम दे रहे हैं, चाहे आप Gd का, एमटीएस का, Chsl का, सीपीओ, Cgl का, कोई सा भी एग्जाम दे रहे हैं, उसमें ये क्लास आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाली है। यूपी पुलिस कांस्टेबल के जैसा कि आप जानते हैं री एग्जाम होने वाला है, कभी भी हो जाए, जुलाई अगस्त में। अभी सुनने में आ रहा है कि जुलाई अगस्त में हो जाएगा, लेकिन अभी कोई कंफर्मेशन इसका नहीं है। यूपी पुलिस दरोगा भर्ती अगर भविष्य में आती है तो आपको उसमें भी ये हेल्प करेगा। UP triple S C junior assistant, जैसा कि आप जानते हैं पचपन सौ बारह पदों के लिए वैकेंसी लगी हुई है, उसका एग्जाम होना है हाल ही में। बैंक के पीओ क्लर्क का एग्जाम, लेखपाल में Delhi police, D triple S B या कोई भी ऐसा एग्जाम जिसमें आपका Reasoning पूछा जाता है, सब में ये क्लास आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाली है, क्योंकि हम वन बाय वन करके सारे चैप्टर यहाँ पे डिस्कस करेंगे। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ में बेल आइकन दबा लेंगे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चैनल पर पहली बार आए हैं और अगर आप सच में तैयारी कर रहे हैं तो आप पूरी वीडियो देखिए, लास्ट तक देखिए, आपको चीजें बिल्कुल क्लियर होती चली जाएंगी। वीडियो कंटेंट आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें ताकि हमें भी Motivation मिलता रहे। कल की क्लास में हमने पूरा जो रैंकिंग टेस्ट का बेसिक कंसेप्ट था वो हमने जाना था, कुछ क्वेश्चंस भी किए थे, तो हम आज उन्हें ही आगे सीरीज को बढ़ाते हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारा कल की क्लास का जो था वो ये वाला था, तो ये आपने पुराने वीडियो में आपने देख लिया होगा। तो आज हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक पंक्ति में सत्रह लड़कियां हैं, कि एक पंक्ति में सत्रह, मतलब मुझे क्या दे रखा है, मुझे टोटल नंबर दे रखा है। देखिए आपको इसमें लास्ट क्लास में मैंने बताया था कि फॉर्मूला अगर कोई लगता है तो वो बस left plus right equal to total plus one वाला लगता है, ठीक है। इसके अलावा तो बाकी सारे के बेसिक कंसेप्ट या बेसिक से ही हो जाते हैं। वह लड़की जो मध्य में बैठी है उसका स्थान प्रारंभ से नौवां है।
उस लड़की का अंत से स्थान ज्ञात कीजिए। तो आपको पता है देखिए कि अगर किसी पंक्ति में टोटल सत्रह लड़कियाँ हैं और एक लड़की उसमें मध्य में बैठी है, तो मान ली, मान लेते हैं कि हम ये वाली जो लड़की है यहाँ मध्य में बैठी है, टोटल सत्रह हैं, तो इधर कितने लोग होंगे? आठ, और इधर भी कितने लोग होंगे? आठ। अब हमें क्या कहा है कि वह लड़की जो मध्य में बैठी है उसका स्थान प्रारंभ से नौवा है, मतलब इधर से कौन सा नंबर है इसका? नौवा होना ही है। क्यों? क्योंकि भाई आठ और आठ तो दोनों तरफ बैठे हैं और नौवा कौन है? ये। पूछा क्या है, उस लड़की का अंत से स्थान ज्ञात कीजिए। और अगर मैं आपको बताऊँ तो ये क्वेश्चन आपसे Ssc Chsl में पूछा गया है। Ssc के Chsl एग्जाम का ये क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आया था और अभी हाल ही के 2023 या 22 का ये क्वेश्चन था, मुझे डेट तो एग्जैक्ट याद नहीं है, लेकिन एग्जैक्ट ये Chsl में पूछा गया क्वेश्चन है, क्योंकि मैं सारे क्वेश्चन जो लाता हूं वो किसी ना किसी एग्जाम में आपके पूछे गए होते हैं। तो आप मुझे बताइए कि अगर उसका प्रारंभ से नौवां स्थान है और इधर भी आठ लोग बैठे हैं क्योंकि वो ठीक बीच में बैठी है, तो आठ के बाद इसका नंबर कौन सा होगा? नौवां ही होगा, तो उसका लास्ट से भी स्थान जो रहेगा वो कौन सा रहेगा? नौवां रहेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा मेरा? Option number A. Right answer क्या है? नाइन। तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? नो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है कि एक पंक्ति में राम बाएँ से सोलहवें तथा दाएँ से पंद्रहवें स्थान पर बैठा है, कितने व्यक्ति और शामिल किए जाएँ कि कुल व्यक्तियों की संख्या पचास हो जाए। तो देखो सबसे पहले तो हमें यही नहीं पता कि एक पंक्ति में कितने लोग बैठे हैं, तो हमें सबसे पहले इस पंक्ति में निकालना पड़ेगा टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स कितने बैठे हैं यहाँ पे। तो कहा क्या है कि भाई एक पंक्ति है, मान लेते हैं ये एक पंक्ति है, इसमें राम जो है बाएँ से सोलहवें स्थान पे है, तो लेफ्ट आपको पता है जो हमारा लेफ्ट है वही पंक्ति का लेफ्ट होगा और जो हमारा राइट है वही पंक्ति का राइट होगा। अगर आपको इसमें कोई कंफ्यूजन है तो आप पहले वाला वीडियो देख लीजिए, उसमें मैंने बिल्कुल डिटेल में आपको बेसिक से ये चीजें समझाई हैं, ठीक है। तो वहाँ से आपको ये सारी चीजें क्लियर हो जाएँगी, क्योंकि जो लेफ्ट और राइट होता है पंक्ति का वो बिल्कुल हमारे अकॉर्डिंग चलता है। जो हमारा लेफ्ट बनेगा वो पंक्ति का लेफ्ट बनेगा और जो हमारा राइट बनेगा वो पंक्ति का राइट बनेगा। अब कह रहा है कि राम बाएँ से सोलहवें स्थान पर, तो अगर हम बाएँ से चलें तो राम का स्थान कौन सा है? राम का स्थान है सोलहवां। तो राम बाईं तरफ से, मान लेते हैं यहाँ पे कहीं राम है, तो बाएँ से उसका स्थान कौन सा है? सोलहवां। और आगे क्या कह रहा है?
तथा दाईं ओर से पंद्रहवें स्थान पर बैठा है, मतलब बाएं से सोलहवां है और दाएं से पंद्रहवें स्थान पर बैठा है। मतलब अगर मैं राइट से काउंट कर रहा हूं तो राइट से उसका स्थान कौन सा है, राइट से उसका स्थान है आपका पंद्रह। कितने व्यक्ति और शामिल किए जाएं कि कुल व्यक्तियों की संख्या पचास हो जाए। अब देखो सबसे पहले हम टोटल निकाल लेते हैं पंक्ति में है कितने। तो आपको यहां पे राम की लेफ्ट से पोजीशन पता है, राम की राइट से पोजीशन पता है। आपको टोटल निकालना है तो आपको पता है फॉर्मूला हमने लिखा था कि left plus right equal to total plus one. यही तो फॉर्मूला लिखा था हमने लास्ट क्लास में, पूरा हमने इसी के बारे में पढ़ा था, अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने आपको यही बताया था। अब लेफ्ट से पोजीशन कितनी है राम की, सोलह, तो लेफ्ट वाले स्थान पे सोलह। राइट से पोजीशन कितनी है पंद्रह, तो सोलह प्लस पंद्रह equal to total plus one. तो मैंने बताया था कि जब भी आपको इस फॉर्मूले में इक्वल टू के कोई सी भी एक साइड के दो नंबर मिल जाएं, चाहे आपको लेफ्ट साइड के मिल जाए इक्वल टू, चाहे आपको राइट साइड के मिल जाए, जो दो नंबर मिल जाएं उन्हें आप प्लस कर दो और दूसरी साइड का एक नंबर आप माइनस कर दो। अब देखो यहाँ पे सोलह प्लस पंद्रह equal to total plus one, तो इक्वल टू के लेफ्ट साइड के दोनों नंबर मिल गए मुझे, पंद्रह और सोलह कितना हो जाएगा इकतीस, और इकतीस बराबर कितना है टोटल प्लस वन। तो यानी कि हम कह सकते हैं कि भाई टोटल उस, अब ये टोटल निकालना है तो एक हटाना पड़ेगा, तो टोटल कितना आ जाएगा आपका इकतीस माइनस एक यानी कि तीस। उस पंक्ति में अभी कितने लोग बैठे हैं, उस पंक्ति में अभी बैठे हैं तीस लोग। हमसे क्या कहा है कि भाई कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाए, पचास हो जाए, कि कितने व्यक्ति और शामिल किए जाएं कि कुल व्यक्तियों की संख्या पचास हो जाए। अब मुझे बताओ किसी पंक्ति में अगर तीस लोग बैठे हैं और आपको पचास करना है तो हम क्या करेंगे, तीस में कितना प्लस करें कि पचास हो जाए, तो आप कह दोगे कि बीस और ऐड कर दो, तो आंसर क्या आएगा मेरा ट्वेंटी। तो ऑप्शन क्या क्या है, ए उन्नीस, बीस, इक्कीस और इनमें से कोई नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा मेरा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मेरा राइट आंसर इस क्वेश्चन का। जो पंक्ति में ऐड करने वाली संख्या है वो कितनी हो जाएगी हमारी बीस। उम्मीद करता हूं आपको चीजें समझ आ रही होंगी और कंटेंट अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक जरूर कर दें और अपना वैल्यूएबल कमेंट एक बार जरूर करें, क्योंकि कंटेंट पे आप कमेंट करते हो तो हमें भी अच्छा लगता है और आगे हमें और अच्छा करने के लिए Motivation मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, तैराकों की एक पंक्ति में, तैराकों की एक पंक्ति में मनीष बाएं छोर से तेईसवां है। मान लो ये एक पंक्ति है जिसमें कुछ तैराक हैं, ठीक है, मान लो ये इस तरीके से खड़े हैं, ठीक है। अभी मैं केवल आपको बता रहा हूं, मैं इन्हें हटा दूंगा। ये मतलब ये मान लेते हैं कि ये एक तैराकों की संख्या है यहाँ पे, तो अभी क्योंकि हमें नंबर नहीं पता है तो अभी हम इसे नहीं रख सकते। कह रहा है तैराकों की एक पंक्ति में मनीष बाएं छोर से तेईसवां है, तो बायां छोर कौन सा है? ये वाला, और ये कौन सा है? ये आपका दायां छोर है। कह रहा है मनीष बाएं छोर से तेईसवां है, तो यहां से अगर मैं शुरू करूं और मनीष के लिए एक नंबर लूं, थोड़ा छोटा कर लेते हैं, यहां रख लेते हैं। मनीष बाएं छोर से कौन सा है? तेईसवां। रमेश मनीष से ग्यारह स्थान बाईं ओर है। अब देखिए रमेश मनीष से, अब अगर मनीष यहां पे है तो मनीष का लेफ्ट किधर, इधर, राइट किधर, इधर। रमेश मनीष से ग्यारह स्थान, अगर मैं तेईस में से ग्यारह घटाऊं तो कितना बचेगा? बारह, यानी कि जो रमेश है वो बाएं से ही कौन से स्थान पे आएगा? बारह पे। कौन? रमेश। किधर से? बाईं तरफ से। तो यहां कौन है आपका? ये कौन है आपका? रमेश। आगे क्या कह रहा है? यदि रमेश दाईं छोर से सोलवा हो तो पंक्ति में कितने तैराक हैं? अब देखिए रमेश बाएं से कौन सा है? बारहवां, और दाईं छोर से कौन सा है उसका नंबर? सोलह। तो आपको पता चल गया यहाँ पे रमेश का दाएं से भी स्थान पता है, बाएं से भी पता है। तो हम क्या करेंगे? सोलह प्लस बारह equal to total plus one, और सोलह बारह दोनों अंक मिल गए। सोलह बारह कितने होते हैं? अट्ठाईस। अट्ठाईस equal to total plus one. Total निकालना है, ये वन हटाना पड़ेगा यहां से, और वन को जब मैं हटाऊंगा तो ये इधर आके माइनस हो जाएगा। तो टोटल कितना, उस पंक्ति में तैराकों की संख्या कितनी है? अट्ठाईस माइनस एक, यानी कि आंसर आ जाएगा हमारा सत्ताईस। ऑप्शन क्या है? अट्ठाईस, सत्ताईस, तीस और उनतीस। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से ही आपको देखिए ऐसे ही सवाल आपको एग्जाम में मिलते हैं, इसी तरीके से आपको ये सारे सवाल इसी अप्रोच के साथ सोल्व भी करने हैं। रैंकिंग टेस्ट एक छोटा सा चैप्टर है, इजीली हो जाता है। इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर जो पढ़ेंगे वो सिटिंग अरेंजमेंट रहेगा। सिटिंग अरेंजमेंट में थोड़ा सा आपको दिमाग एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा, क्योंकि वहां पे जो चीजें होती हैं वो थोड़ा ज्यादा होती है। वहां पे क्वेश्चन आपको पैराग्राफ की फॉर्म में भी मिलेगा। तो जब भी हम सिटिंग अरेंजमेंट पढ़ेंगे, अगर नेक्स्ट चैप्टर पढ़ते हैं तो नेक्स्ट, नहीं तो जब भी पढ़ेंगे उसमें हम समझेंगे किस तरीके से सिटिंग अरेंजमेंट को हम हल करते हैं, क्या हमारी अप्रोच होनी चाहिए। तो वन बाय वन हम पूरा का पूरा सिलेबस आपके जो एग्जाम है, चाहे आप Railway का एग्जाम दो, चाहे आप यूपी पुलिस का एग्जाम दो, चाहे आप Ssc का एग्जाम दो, किसी भी एग्जाम को दीजिए आप, आपका हर एग्जाम का जो कंटेंट है वो मैच होगा। जहां भी आपकी Reasoning पूछी जाती है वहां आपको ये सब चीजें मदद करेंगी, ये मेरी गारंटी है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन कह रहा है लड़कियों की एक पंक्ति में मधु बाएं से दसवें स्थान पर है और वीना दाएं से नौवें स्थान पर है। यदि वे दोनों आपस में अपना स्थान परिवर्तित कर लें तो मधु बाएं से पंद्रहवें स्थान पर पहुंच जाती है। पंक्ति में लड़कियों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए रैंकिंग टेस्ट में आपके इस तरह का क्वेश्चन भी पूछा जाता है। इस क्वेश्चन में कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन इससे आसान कोई क्वेश्चन नहीं है। बस आपको एक बात करनी है कि जैसे जैसे क्वेश्चन बोलता रहे वैसे वैसे आप नोट डाउन करते रहो। जैसे पहली लाइन में बोला है लड़कियों की एक पंक्ति में मधु बाएं से दसवें स्थान पर है। मधु बाएं से, अब देखो पंक्ति का बायां किधर होगा, लेफ्ट साइड की तरफ ही। तो अगर मैं बाएं से कौन से स्थान पे है, दसवें स्थान पे कौन है, मधु। चलिए यहां पे मधु बैठी है। आगे क्या कह रहा है, और वीना दाएं से नौवें स्थान पे, तो वीना को हम इधर से बिठा लेते हैं और ये वीना यहां से कौन से स्थान पे है, नौवें स्थान पे कौन है, वीना है। आगे बताओ क्या कह रहा है। देखिए अभी तक मैंने अपनी तरफ से कुछ नहीं किया। लड़कियों की एक पंक्ति में मधु बाएं से दसवें स्थान पे, तो हमने मधु को बाएं से दसवें स्थान पे बिठाया। वीना दाएं से नौवें स्थान पे, तो हमने वीना को दाएं से नौवें स्थान पे बिठा लिया। यदि वे दोनों आपस में अपना स्थान परिवर्तित कर लें, अब स्थान परिवर्तित कैसे करेंगे कि वीना तो पहुंच जाएगी मधु के स्थान पे और मधु पहुंच जाएगी वीना के स्थान पे, मतलब वीना, इंक चेंज कर लेते हैं एक बार हम, तो वीना कहां पहुंच गई, वीना आ गई है देखो अब यहां, जब यहां आ जाएगी तो यहां से खत्म, मधु यहां पे आ गई, अब मधु यहां पहुंच गई है तो यहां से खत्म, ठीक है। आगे क्या कह रहा है अब ये, आगे कह रहा है आपसे कि जब वे अपना स्थान परिवर्तित कर लें तो मधु बाएं से पंद्रहवें स्थान पर पहुंच जाती है। मधु कहां है अभी, मधु अभी देखिए वीना के स्थान पे जो दाएं से नौवां है, और जब वे स्थान परिवर्तित कर लेते हैं तो मधु बाएं से पंद्रहवें स्थान पे, यानी कि इधर से चल के वो कौन से स्थान पे पहुंच गई, वो पहुंच गई पंद्रहवें स्थान पे। अब देखो मधु का आपको लेफ्ट से पोजीशन पता है, राइट से पोजीशन पता है, और जब एक ही व्यक्ति की लेफ्ट और राइट दोनों पोजीशन पता होंगी तो हम क्या करते हैं, हम फॉर्मूला लगा देते हैं left plus right equal to total plus one. अब लेफ्ट प्लस राइट कितना कितना है, लेफ्ट से पंद्रह है, राइट से नौ है, इक्वल टू क्या बनेगा हमारा, टोटल प्लस वन। तो पंद्रह और नौ चौबीस, और चौबीस में से जब मैं एक घटाऊंगा तो कितना बनेगा, टोटल संख्या आ जाएगी मेरी, और टोटल संख्या कितनी आएगी मेरी, टोटल संख्या आ जाएगी आपकी 23। तो यहाँ पे पंक्ति में कुल कितनी संख्या है, लड़कियों की कुल संख्या है 23। ऑप्शन है आपके 16, 18, 23 और 22। तो यहाँ मेरा जो आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा राइट आंसर। उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई दिक्कत है तो आप वीडियो को रिवर्स करके एक बार देख सकते हैं, क्योंकि मेन है अप्रोच समझना और उस किस तरीके से हम किसी क्वेश्चन को टैकल करेंगे। तो मेन जो थिंग है वो आपकी क्वेश्चन को टैकल करने की वो होनी चाहिए आपको हैबिट कि किस तरीके से कोई क्वेश्चन टैकल किया जा सकता है इजी फॉर्म में या इजी फॉर्मेट में। हम क्वेश्चन को सोल्व कर दें और समय इतना लगा दें कि बहुत ज्यादा समय लग जाए। समय की देखिए बहुत ज्यादा वैल्यू होती है, समय के बिना कुछ नहीं है। तो इसलिए आपको समय के साथ ही क्वेश्चन करना है। प्रैक्टिस अगर आपको करनी है, देखो Reasoning के लिए अगर मैं प्रैक्टिस के लिए कहूं तो Reasoning की प्रैक्टिस के लिए आपको कोई स्पेशल बुक सजेशन की जरूरत नहीं है। आप एक्स वाई जेड कोई भी बुक ले लीजिए, सब में आपको सेम कंटेंट मिलेगा। बस ये हो जाता है कि भाई बैंकिंग के लिए अलग थोड़ा चलता है और Ssc के लिए अलग चलता है। तो आपको Ssc पैटर्न की अगर कोई बुक मिलती है, जैसे अगर आप सजेशन ही चाहते हैं तो मैं फिर से आपको Reasoning के लिए दो जगह डिवाइड कर दूंगा। ठीक है, अगर हम बुक की ही बात करें कि भाई Reasoning के लिए हमें कौन सी बुक पढ़नी चाहिए, तो Reasoning के लिए मैं आपको दो बुक सजेस्ट करूंगा कि अगर फ्रेशर हैं या फिर आपने सिलेबस कंप्लीट किया हुआ है। ठीक है, अगर आप फ्रेशर हैं तो आप आर के झा की एक Reasoning की बुक आती है अरिहंत वालों की। ठीक है, आर के झा की बुक आती है, राइटर उसके आर के झा हैं और जो पब्लिशर है उसका या पब्लिकेशन है वो आपका अरिहंत पब्लिकेशन है। इनकी एक बुक आती है, बहुत अच्छी बुक है, आपको बेसिक कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझा देगी। क्वेश्चंस भी हैं, चैप्टर भी सारे दिए हैं। अगर आपका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, आपको केवल प्रैक्टिस करनी है, तो प्रैक्टिस करने के लिए मैं आपसे कहूंगा कि आप कोई भी जिस फील्ड का आप एग्जाम दे रहे हैं उसके पीवाईक्यू लगाइए, वही आपके लिए बेस्ट रहेंगे। क्योंकि पीवाईक्यू से हमें क्या पता चलता है, हमें पैटर्न पता चलता है कि भाई किस तरीके का एग्जाम में पैटर्न आ रहा है। देखिए बुक में क्या होता है, बुक में सारे एग्जाम्स के पैटर्न रखता है, बुक किसी इंडिविजुअल एग्जाम के लिए नहीं होती। लेकिन अगर सपोज करो आपको Ssc का एग्जाम देना है तो Ssc के एग्जाम के लिए आपको Ssc के पैटर्न को समझना होगा। आपको बैंकिंग का एग्जाम देना है तो बैंकिंग के पैटर्न के लिए आपको बैंकिंग का एग्जाम देना होगा। जैसे अगर मैं आपको कंपैरिजन बताऊं, थोड़ा सा आप समझ लेते हैं कि एक बच्चा तो Ssc की तैयारी कर रहा है और एक बच्चा कर रहा है बैंक की तैयारी। ठीक है, हालांकि कुछ चैप्टर कॉमन होते हैं लेकिन सभी चैप्टर कॉमन नहीं होते। जैसे अगर हम Ssc की बात करें तो Ssc में एक टॉपिक आता है डाइस, बैंकिंग में नहीं आता। बैंकिंग में एक टॉपिक आता है इनइक्वालिटी, असमानता बोल देते हैं हम इसे, Ssc में नहीं आता। बैंक में, सॉरी Ssc में एक चैप्टर आता है कैलेंडर, बैंक में नहीं आता। क्लोक आता है Ssc में, बैंक में नहीं आता। मतलब ये मान के चलिए कि Ssc में तो 100% Reasoning आती है और बैंक में आती है केवल 40% Reasoning. अगर हम कंपैरिजन करें तो Reasoning के सेक्शन का, बैंक में जो Reasoning का सेक्शन होता है वो कम होता है, लिमिटेड है बिल्कुल। आप अगर हम प्री की बात करें तो आप अगर 6 से 7 चैप्टर कर लेते हो तो बैंक के एग्जाम में आप 90% क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ जाओगे। लेकिन वो 6-7 चैप्टर ऐसे नहीं है कि आप बच-, बच्चों की तरह कर जाओगे। उसमें आपको सिटिंग अरेंजमेंट पढ़ना पड़ेगा, पजल पढ़नी पड़ेगी, सिलोजिज्म पढ़ना पड़ेगा, कोडिंग डिकोडिंग पढ़ना पड़ेगा, डायरेक्शन पढ़ना पड़ेगा, ब्लड रिलेशन पढ़ना पड़ेगा और आपके इनइक्वालिटी पढ़ना पड़ेगा। तो 7-8 चैप्टर हैं जिससे लगभग लगभग 30 से 35 जो भी प्री का सिलेबस है बैंक का वो सारा सारा पूछा जाता है। लेकिन Ssc में कम से कम हमें 25 चैप्टर पढ़ने होते हैं। यहाँ आपका ए टू जेड जो सेक्शन है वो आपका Reasoning का इसमें पूछा जाता है। तो चलिए वो डिपेंड करेगा, देखिए आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप बैंक की कर रहे हैं या Ssc की। अब बैंक में क्या होता है, बैंक में होती है देखिए एक्यूरेसी और टाइम बाउंडेशन। Ssc में क्या होता है, Ssc में आपको थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा मिल जाता है किसी भी एग्जाम को करने के लिए। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो मैंने आपको इसीलिए कहा है कि भाई जो अगर आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया है तो आप पीवाईक्यू लगाइए। अगर आप बैंक की तैयारी कर रहे हैं तो बैंक वाले पीवाईक्यू लगाओ, आप Ssc की तैयारी कर रहे हैं तो Ssc के पीवाईक्यू लगाओ। पीवाईक्यू से आपको एक पैटर्न समझ में आएगा कि भाई हाँ मेरे एग्जाम का पैटर्न है क्या। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15 हमारा क्या कह रहा है, एम टी आर और पी में एम केवल पी से बड़ा है, टी आर से बड़ा है, इनमें सबसे बड़ा कौन है। अब देखिए चार लोग हैं, उसने कहा है कि एम केवल पी से बड़ा है, यानी कि एम जो है वो केवल किससे बड़ा है, पी से ही बड़ा है। यानी कि हम कह सकते हैं कि भाई अगर एम यहां है तो पी कहां आएगा, या हम थोड़ा सा इधर कर लेते हैं कि अगर एम यहां है तो पी कहां आएगा, इस तरीके से यहां पे, क्योंकि एम जो है वो केवल पी से। अब चार लोग हैं तो दो तो सेट हो गए, तीसरा कहां आएगा, यहां पे आएगा, चौथा कहां आएगा, वो यहां पे आएगा। ये इससे बड़ा है और ये इससे बड़ा है। आगे क्या कह रहा है, एम केवल पी से बड़ा है, टी आर से बड़ा है। तो देखो इन, इन्हें तो हम चेंज नहीं कर सकते क्योंकि ये तो फिक्स हो गया, क्योंकि यहां अगर कोई आएगा तो एम दो लोगों से बड़ा हो जाएगा, जबकि उसने कहा है कि एम केवल किससे बड़ा है, पी से बड़ा है, टी आर से बड़ा है। अब तुम्हें पता है टी अगर आर से बड़ा है तो टी यहां आ जाएगा और आर इस बॉक्स में आ जाएगा। इनमें से सबसे बड़ा कौन है, तो आप नॉर्मली बता दोगे सबसे बड़ा कौन होगा, टी हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा हमारा, ऑप्शन नंबर ए, राइट आंसर है हमारे इस क्वेश्चन का टी जो है सबसे बड़ा है। सबसे छोटा पूछ लेता तो सबसे छोटा कौन होगा यहाँ पे? सबसे छोटा हो जाएगा पी। क्यों? क्योंकि पी से पीछे कोई भी नहीं है। तो आंसर क्या होगा मेरे इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का मेरा आंसर हो जाएगा टी, कि भाई यहाँ पे सबसे बड़ा व्यक्ति कौन है? टी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा? लड़कों की एक पंक्ति में कमल का स्थान बाएं छोर से इकतीसवां है तथा करण का स्थान दाएं छोर से उनतीसवां है। चलिए बना लेते हैं कि कमल आगे क्या कह रहा है ये, यदि वे दोनों अपने स्थान परिवर्तित कर लें तो करण दाएं छोर से तिरालीसवां हो जाता है। पंक्ति में लड़कों की संख्या ज्ञात की। अभी थोड़ी देर पहले हमने एक क्वेश्चन किया था, वो भी बिल्कुल ऐसा ही था। चलिए क्या कह रहा है कि कमल का स्थान बाएं छोर से इकतीसवां है। तो अगर हम लेफ्ट साइड से चल रहे हैं तो लेफ्ट साइड से कमल का स्थान कौन सा है? इकतीस। ठीक है, उसके बाद क्या कह रहा है ये, तथा करण का स्थान दाएं छोर से उनतीसवां है। मतलब करण जो है वो राइट से कौन से नंबर पे है? उनतीसवें नंबर पे है। कौन? करण। यदि वे दोनों आपस में अपने स्थान परिवर्तित कर लें तो, तो करण दाएं छोर से तिरालीसवां। चलिए पहले स्थान परिवर्तित करते हैं। करण कहां पहुंच गया? यहां पे, यहां से खत्म। अच्छा दोनों के ही हो गए ये, तो चलिए हम पूरा नाम लिख लेते हैं इनका, देखो कंफ्यूजन नहीं होगी। कमल का स्थान बाएं छोर से इकतीसवां है, तो ये कौन है? कमल, और ये कौन है? करण। ठीक है, हमने पूरे नाम लिख लिए इनके। अब कह रहा है कि यदि वे अपना स्थान बदल लें तो देखो कमल अगर स्थान बदलेगा तो कहां पहुंच जाएगा? करण के स्थान पे। कि यहां कौन आ जाएगा? कमल। तो यहां से तो खत्म। और जब करण अपना स्थान बदलेगा तो वो कहां पहुंच जाएगा? यहां पे कमल के स्थान पे। तो यहां कौन आ जाएगा अब? आपका करण। यहां से खत्म हो जाएगा ये। आगे क्या कह रहा है, यदि वे दोनों अपना स्थान परिवर्तित कर लें तो करण दाएं छोर से तिरालीसवां हो जाता है। तो आपको पता है करण अभी कहां है? लेफ्ट वाले छोर पे, जो नंबर कितना है? इकतीस। तो जब वे स्थान परिवर्तित कर लेते हैं तो करण दाएं छोर से कौन से नंबर पे पहुंच जाता है? तिरालीसवें नंबर पे पहुंच जाता है। मतलब अगर हम करण की इधर से पोजीशन देखें तो कितनी है? तिरालीस। अब बताओ करण की लेफ्ट से पोजीशन इकतीस, राइट से पोजीशन तिरालीस, तो टोटल निकालना है हमें। तो ये पूछा है पंक्ति में लड़कों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो पंक्ति में लड़कों की संख्या कितनी हो जाएगी? Left plus right equal to T plus one. Left से कितना है वो? इकतीस, राइट से कितना है वो? तिरालीस equal to T plus one. तो तिरालीस और इकतीस कितना हो जाएगा? मैंने बताया दोनों तरफ के नंबर अगर हमें मिल रहे हैं तो टोटल कर लो उन्हें, तो चालीस, पचास, साठ, सत्तर और चार चौहत्तर इक्वल टू कितना? टी प्लस वन। अब टी निकालना है हमें, टी कितना हो जाएगा? एक इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा मेरा? सेवेंटी थ्री। तो आंसर जो आएगा भाई हमारा सेवेंटी थ्री आएगा। ऑप्शन क्या है? Sixty eight, seventy one, seventy two और सेवेंटी। अब नंबर सही लिए हैं हमने कि ये इकतीसवां है, ठीक है हमारा यहाँ पे, ये ट्वेंटी नाइन है, ये भी ठीक है। यदि वे दोनों अपना स्थान पर कर ले तो करण दाएं छोर से तिरालीसवां हो जाता है, चलिए ये भी ठीक है। तो नंबर तो देखो हमारे सही है, इकतीस और तिरालीस, चौहत्तर, चौहत्तर में से एक घटाएंगे सेवेंटी थ्री। तो अगर हम सेवेंटी टू को सेवेंटी थ्री यहाँ पे बना लेते हैं तो आंसर जो आएगा हमारा वो आएगा सेवेंटी थ्री। तो ऑप्शन नंबर हम सी इसका सही कर देते हैं, ऑप्शन में थोड़ा सा करेक्शन कर लेंगे, टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है कई बार। तो आंसर क्या बनेगा हमारा इसका? सेवेंटी थ्री। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी जो कि है सेवेंटी थ्री। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा? लड़कों की एक पंक्ति में अमन ऊपर से बारहवें स्थान पर है तथा वासु नीचे से अठारहवें स्थान पर है। यदि अमन तथा वासु के बीच छह लड़के हों तो पंक्ति में लड़कों की अधिकतम संख्या ज्ञात कीजिए। मतलब आपसे क्या पूछा है कि भाई कुछ कंडीशन दे रखी है कि भाई अगर उस कंडीशन पे बैठे हैं तो उसमें हमें अधिकतम संख्या बतानी है। चलिए सोल्व करते हैं, कैसे करेंगे। देखिए ये इससे आसान कोई क्वेश्चन हमारा नहीं हो सकता। कैसे कह रहा है कि लड़कों की एक पंक्ति में अमन ऊपर से बारहवें स्थान पर है, कि मान लो ये कोई पंक्ति है इस तरीके से, लाइन सीधी नहीं बन रही है, ओहो, चलिए सीधी लाइन बनाते हैं इस, चलिए छोड़ो, जैसी बन गई बन गई। तो ये टॉप हमारा और ये हमारा बॉटम, या हम कह सकते हैं ये शीर्ष या ऊपर का स्थान है और ये क्या होगा हमारा नीचे का स्थान है। कहा क्या है कि अमन ऊपर से बारहवें स्थान पर है। चलिए अगर हम बनाएं यहां पे, अगर हम अमन को बिठा दें ये वाली पोजीशन पे, तो ये कौन सा नंबर है? बारह। तथा वासु नीचे से अट्ठारहवें स्थान पे है, तो वासु नीचे से कौन से नंबर पे है? अट्ठारहवें पे। ये कौन है? वी, और ये कौन है आपका? ए। कि भाई अमन बारहवें स्थान पे ऊपर से और वासु नीचे से अट्ठारहवें। आगे क्या कह रहा है, यदि अमन तथा वासु के बीच छह लड़के हों, मतलब यहां पे कितने लड़के बैठे हैं इनके बीच में, इनके बीच में आपके छह लड़के बैठे हैं। किस तरीके से बैठे होंगे कि भाई ये पहला।
ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा और एक और बना लेते हैं, ये आपका छठा। तो इन दोनों के बीच में अगर छह लड़के बैठे हैं तो हमसे पूछा है कि भाई पंक्ति में लड़कों की अधिकतम संख्या बताओ। अब लड़कों की अधिकतम संख्या कैसे आएगी, तो आप मुझे बताओ, जैसे ये बैठे हैं बस आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे इन सबको प्लस कर देंगे। जब भी आपसे अधिकतम केस या ज्यादा से ज्यादा संख्या पूछी जाए ना, आपको बहुत सिंपल सोबर लैंग्वेज में आपको कुछ नहीं करना। देखिए मैक्सिमम और मिनिमम दो केस आएंगे, अभी कोई क्वेश्चन हमारा मिनिमम का भी जरूर आएगा। तो या तो आपसे मैक्सिमम स्ट्रेंथ पूछी जाती है या फिर आपसे मिनिमम स्ट्रेंथ पूछी जाती है। तो मैक्सिमम स्ट्रेंथ में तो आपको केवल जो भी आपको नंबर दिया है, जो भी नंबर प्रश्न में दिए हैं सबको जोड़ना है। सिंपल भाषा में समझेंगे अगर हम, तो जो भी आपको नंबर दिए हैं उन सबको क्या करना है, हमें जोड़ना है। कैसे कि भाई आपको पता है कि जो अमन है वो ऊपर से बारहवें स्थान पे है तो बारह नंबर मिल गया। इन दोनों के बीच में कितने लोग बैठे हैं, छह लोग बैठे हैं, तो छह अट्ठारह। और वासु नीचे से कौन से स्थान पे है, वो अट्ठारहवें स्थान पे है, तो बारह और छह अट्ठारह और अट्ठारह छत्तीस। तो उस पंक्ति में लड़कों की अधिकतम यानी कि मैक्सिमम संख्या क्या होगी, थर्टी सिक्स होगी। मिनिमम का केस अभी हम पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में आएगा या उससे नेक्स्ट क्वेश्चन में आएगा, उसमें हमें थोड़ा सा चीजें सोल्व करनी पड़ती हैं। तो जब भी आपसे मैक्सिमम या <coughs> अधिक से अधिक संख्या पूछे तो आपको कुछ नहीं करना, जितने भी आपको नंबर दे रखे हैं उन सबको आपको क्या कर देना है, प्लस कर देना है कि बारह छह अट्ठारह और अट्ठारह छत्तीस, इस तरीके से। तो आंसर क्या हो जाएगा मेरा, चौंतीस पैंतीस छत्तीस सैंतीस। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि पंक्ति में अधिकतम कितने लड़के बैठ सकते हैं या बैठे हुए हैं, छत्तीस लड़के बैठे हुए हैं। इस क्वेश्चन का हमारा right answer option number C. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक पंक्ति में मोहिनी आरंभ से तेरहवें स्थान पर है तथा सुस्मिता अंत से सत्रहवें स्थान पर है। यदि उन दोनों के बीच पांच लोग बैठे हैं तो पंक्ति में लोगों की कम से कम संख्या ज्ञात कीजिए। तो आपसे क्या पूछा है इस बार, आपसे पूछा है कम से कम संख्या, और कम से कम संख्या किसे रिप्रेजेंट करती है, कम से कम संख्या रिप्रेजेंट करती है आपके मिनिमम को।
मिनिमम कह दो, न्यूनतम कह दो या कम से कम कह दो, तीनों जो बातें हैं वो एक ही रिप्रेजेंट कर रही हैं, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है कि भाई मुझसे तो कम से कम पूछा है, तो न्यूनतम, कम से कम और मिनिमम तीनों जो नंबर हैं वो सेम है। चलिए क्वेश्चन देखिए कह क्या रहा है कि एक पंक्ति में मोहिनी आरंभ से तेरहवें स्थान पे है। तो अगर हम डायग्राम बनाएं तो कैसे बनेगा? डायग्राम हमारा बनेगा कि भाई मोहिनी आरंभ से तेरहवें स्थान पे है, कौन है? मोहिनी। उसके बाद क्या कह रहा है? तथा सुस्मिता अंत से सत्रहवें स्थान पे है। तो अंत से सत्रहवें स्थान पे कौन है? सुस्मिता है। उन दोनों के बीच में पांच लोग बैठे हैं। तो अगर मैं पांच लोगों को बिठाऊं तो यहां पे एक, दो, तीन, चार, पांच, ये पांच लोग बैठ गए। तो पंक्ति में लोगों की कम से कम संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए ये जो केस बनता है ये हमेशा बनता है मैक्सिमम में, ठीक है। जब भी आपसे कौन सी संख्या पूछी होगी, जब भी आपसे अधिकतम संख्या पूछी होगी तब आप इस केस को अप्लाई करेंगे, क्योंकि यहां से आप न्यूनतम संख्या नहीं निकाल सकते। तो अधिकतम अगर मुझसे इस क्वेश्चन में पूछता तो मैं कह देता सत्रह और तेरह तीस, तीस और पांच पैंतीस, तो अधिकतम तो मेरा आंसर पैंतीस हो जाता। लेकिन मुझसे तो अधिकतम पूछा ही नहीं है। मुझसे क्या पूछा है? मुझसे पूछा है कि पंक्ति में लोगों की कम से कम संख्या क्या हो। तो देखो सबसे पहले तो मैं आपको इस क्वेश्चन को डायरेक्ट करना बताता हूं कि आपको किस तरीके से इस क्वेश्चन को अप्रोच करना है। तो आपको कोई डायग्राम वायग्राम की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब भी आपसे पंक्ति में लोगों की न्यूनतम संख्या पूछे तो हम क्या करेंगे कि अगर हमसे मिनिमम पूछा है तो प्रारंभ से स्थान प्लस अंत से स्थान माइनस, अभी मैं इसे सोल्व करके भी बताऊंगा, बीच की संख्या और माइनस कितना कर देंगे दो। अभी मैं इसे पूरा एक्सप्लेन भी करूंगा, पहले मैं आपको केवल इसका आंसर बता रहा हूं। तो जब भी आपसे न्यूनतम संख्या पूछे तो आप इस फॉर्मूले का यूज करके अपना आंसर निकाल सकते हो कि भाई कैसा भी क्वेश्चन आ जाए आपका आंसर आ जाएगा। जैसे अगर मुझे मिनिमम नंबर बताना है तो मिनिमम नंबर के लिए प्रारंभ से कितने नंबर पे है वो तेरह पे, तो प्रारंभ से कितना तेरह प्लस अंत से सुस्मिता कितने नंबर पे है सत्रहवें नंबर पे, तो प्लस सत्रह माइनस बीच में कितने लोग बैठे हैं, उन दोनों के बीच में पांच लोग बैठे हैं।
कितने लोग बैठे हैं? पांच लोग बैठे हैं, तो माइनस पांच बीच की संख्या और माइनस दो मेरे फॉर्मूले का हिस्सा है। अब तेरह सत्रह तीस माइनस पांच माइनस दो कितना हो जाएगा? माइनस के सात। तो तीस में सात घटाओगे कितना आएगा आपका आंसर? तेईस। पंक्ति में लोगों की न्यूनतम संख्या कितनी है? तेईस है। तो आंसर भी क्या हो जाएगा मेरा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मेरा राइट आंसर इस क्वेश्चन का। अब हम समझते हैं, देखो इस क्वेश्चन को डायग्राम के थ्रू। वैसे तो हमें जरूरत नहीं है इस क्वेश्चन के लिए डायग्राम की, लेकिन फिर भी हम एक्सप्लेन करने के लिए एक बार समझ लेते हैं। देखो मान लेते हैं कि भाई ये एक पंक्ति है, इस तरीके से हमने एक पंक्ति बनाई इस तरीके से। कह रहा है पंक्ति में मोहिनी आरंभ से तेरहवें स्थान पे। देखिए जब भी मिनिमम का केस बनेगा तो दोनों लोग एक दूसरे को ओवरलैप जरूर कर रहे होंगे। यहाँ पे यही आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपसे कम से कम या न्यूनतम या मिनिमम नंबर पूछा जाएगा तो आपको जो उन दोनों लोगों को बिठाना है वो कैसे बिठाओगे आप? दोनों को ओवरलैप करके। कैसे? कि अगर मैं कलर चेंज कर लेता हूं एक बार, मोहिनी आरंभ से तेरहवें स्थान पे, मैंने मान लिया कि यहां से वो तेरहवें स्थान पे यहां बैठी है, कौन? मोहिनी। अब आरंभ से तेरहवें स्थान पे तो वो इस तरीके से बैठी होगी। सुस्मिता अंत से सत्रहवें स्थान पे, तो मान लेते हैं सुस्मिता यहां पे कहीं बैठी है, कौन सा नंबर है? सत्रहवां। किसका? सुस्मिता का। लेकिन किधर से है? इधर से। उन दोनों के बीच में कितने लोग बैठे हैं? पांच लोग बैठे हैं। तो ये एक, ये दो, तीन, चार और ये पांच। उन दोनों के बीच में पांच लोग बैठे हैं, तो पंक्ति में कम से कम संख्या बतानी है। अब मुझे एक बात बताओ, पंक्ति तो हमारी यही है यहां से यहां तक। अगर मैं इस पे काउंटिंग करता हुआ चलूं, करता हुआ चलूं और करता करते करते यहां आ जाऊं, तो मुझे सबसे पहले कौन मिलेगा? ध्यान से समझनी है देखो ये चीजें। सबसे पहले मिलेगी सुस्मिता, फिर ये दो, तीन, चार और ये पांच, और फिर कहीं जाके मैं बाईं ओर से तेरहवें नंबर पे किस पे आऊंगा मैं? मोहिनी। यानी कि जब मैंने लेफ्ट से काउंटिंग की तो मोहिनी कौन से स्थान पे है? तेरहवें पे। लेकिन उस बीच में सुस्मिता को भी काउंट किया गया और ये पांच लोगों को भी काउंट किया गया। अब मैं राइट साइड से काउंटिंग करता हुआ चलता हूं कि मैंने इधर से गिनना शुरू किया राइट साइड से, तो मुझे सबसे पहले कौन मिलेगा? मोहिनी मिलेगी, जो कि हमने लेफ्ट साइड से काउंट करते समय एक बार ऑलरेडी कर ली थी, तो यानी कि मोहिनी को हमने दो बार काउंट कर लिया, ठीक है। उसके बाद एक, दो, तीन, चार, ये पांच लोग मिलेंगे, और तब कहीं मैं जाके दाईं ओर से कौन से स्थान पे पहुंचूंगा? सत्रहवें स्थान पे।
लेफ्ट प्लस राइट, ठीक है। लेकिन आपको पता है इस गिनती में जब मैंने ये पूरी गिनती की है, ये सुस्मिता भी दो बार गिनी, मोहिनी भी दो बार गिनी और ये पांच लोग भी दो बार गिने। क्यों? क्योंकि जब मैं लेफ्ट से जा रहा था तब भी ये लोग आए और जब मैं राइट से जा रहा था तब भी ये लोग आए। तो जो जो लोग दो बार आए हैं उन्हें माइनस करेंगे। तो आपने बीच वाली संख्या दो बार गिनी, तो बीच की संख्या देखो फॉर्मूले में भी यही है, माइनस बीच की संख्या है कितनी हमारी, पांच, माइनस आपको पता है आपने सुस्मिता को भी दो बार गिना है, मोहिनी को भी दो बार गिना है, तो एक बार सुस्मिता माइनस होगी, एक बार मोहिनी, तो दोनों का मिला के कितना हो जाएगा दो। तो तेरह आरंभ से नंबर तेरह, अंत से नंबर सत्रह, माइनस बीच की संख्या पांच और माइनस दो और माइनस दो, तो आंसर क्या बन जाएगा मेरा, तेईस ही बन जाएगा इस बार भी। तो इस तरीके से हमें न्यूनतम और अधिकतम वाले क्वेश्चन जो हैं वो ध्यान से करने हैं। न्यूनतम वाले केस में आपको ओवरलैपिंग जरूर करनी पड़ेगी, ओवरलैपिंग के बिना आपका ये जो न्यूनतम वाला क्वेश्चन होता है ये कभी नहीं होगा। ओवरलैपिंग के बिना अगर करने की कोशिश करोगे तो आंसर गलत ही आएगा, क्योंकि ओवरलैपिंग के बिना न्यूनतम केस कभी नहीं बनेगा। आपको इस बात को बिल्कुल माइंड में सेट कर लेना है, ठीक है। क्लियर है बातें, समझ में आ रहा होगा, समझ में नहीं आ रहा है तो एक बार आप रिवर्स करके देखिए, दो बार, तीन बार, चार बार। ये तो आपके पास विकल्प है इतना अच्छा कि आप ऑनलाइन वीडियो में कितनी बार भी अपने कंसेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। तो एक ना एक तो कंडीशन ऐसी आएगी जब आप उसे इजीली क्लियर समझ पाओगे। चलो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है? नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, P का भार Q का दो गुना है, Q का भार R का आधा है, R का भार T का तीन गुना है, T का भार S का आधा है और Q का भार Q का भार P R S तथा T में से कितने व्यक्तियों से अधिक है। चलिए हमारे पास P Q R S T है। चलो P का भार Q का दो गुना है, रेशो बना लेंगे हम। देखो P का भार है, अगर मैं P और Q का रेशो बनाऊं तो कितना आएगा, Q का दो गुना है तो ये कितना आ जाएगा एक रेशो दो, कि P का भार Q का दो गुना है, Q का भार R का आधा है, Q का भार जो है एक है आपको पता है, तो R का भार कितना होगा, अगर Q का भार R का आधा है तो R का भार कितना होगा, दो हो जाएगा, ठीक है। R का भार T का तीन गुना है, R का जो भार है वो T का कितना है, तीन गुना है। अब देखिए T का भार कितना होगा, दो बटे तीन। अब यहां से क्या होगा, हमारा रेशो बिगड़ जाएगा थोड़ा सा, लेकिन कोई बात नहीं, उसे सुधार लेंगे हम कि भाई R का जो भार, T का भार कितना होगा, दो बटे तीन होगा। अब क्योंकि रेशो कभी भी भिन्न में नहीं होता, तो हम क्या कर लेते हैं, इसके नीचे एक रख लेते हैं, इसके नीचे भी एक रख लेते हैं, इसके नीचे। एलसीएम आएगा कितना, एलसीएम आ जाएगा तीन, और तीन से जब मैं एक को भाग, एक से जब मैं तीन को भाग दूंगा तो ये हो जाएगा छह, ये हो जाएगा आपका एक तिया तीन, ये हो जाएगा तीन, एक तिया तीन और तीन दूनी ये भी छह हो जाएगा, और ये कितना रह जाएगा अब हमारा दो रह जाएगा। अब देखो चाहो तो आप दोबारा से चेक कर सकते हैं, जो हमारा नया रेशो बना है वो ये वाला बना है। कैसे, आपसे कहा है P का भार Q का दो गुना है, तो देखो Q अगर तीन है तो P कितना है छह, Q का भार R का आधा है, तो आपको पता है Q अगर तीन है और या फिर R अगर छह है तो Q का भार R का आधा भी है, ये देख लो बिल्कुल सही बात है। R का भार T का तीन गुना है, तो देखो T अगर दो है तो R उसका तीन गुना है, यानी कि छह भी है। हमसे क्या, अच्छा आगे भी दे रखा है देखो अभी हमें, वैसे मुझे सोल्व नहीं करना था, चलो कोई बात नहीं अगर हो गया है, क्योंकि हमें S भी दे रखा है अभी। चलिए क्या कह रहा है, T का भार S का आधा है, तो T का भार जो है S का आधा है, तो हम यहाँ पे S को डायरेक्ट रख लेते हैं। ये रेशो तो हमने बना ही लिया, तो ये कितना आ जाएगा आपका चार आ जाएगा, क्योंकि T का जो भार है वो S का आधा है। अब हो गया है। अब पूछा गया है हमसे Q का भार P, R, S तथा T में से कितने व्यक्तियों से अधिक है। अब Q का भार कितना है तीन, अब तीन से कम वाले कितने हैं, तीन से कम वाला केवल एक है T, तो Q का जो भार है वो केवल एक व्यक्ति से ज्यादा है जो कि है आपका T। तो आंसर आ जाएगा फिलहाल तो हमारा एक। तो राइट आंसर हमारे इस क्वेश्चन का क्या बनेगा एक, क्योंकि Q का जो भार है वो तीन है और T का भार है दो, बाकी सब तो इससे ज्यादा ही है। तो इस तरीके का क्वेश्चन भी आपके देखो मैंने बताया कि सारे क्वेश्चन आपके जितने भी मैं करा रहा हूं वो सब प्रीवियस ईयर हैं, और प्रीवियस ईयर में क्यों कराता हूं ताकि आपको एग्जाम का पैटर्न पता चले, किस तरीके के एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं ये आपको पता चले। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कह रहा है, ए बी से लंबा है, सी ए से लंबा है, डी ई से लंबा है, लेकिन बी से छोटा है, तो बताइए इनमें सबसे लंबा कौन है। देखिए इस क्वेश्चन को अप्रोच करने का मैं सबसे बढ़िया बताऊं, ग्राफ वाला मेथड होता है कि आपको पता है A B C D E है, तो हम सबसे पहले क्या कर लेते हैं, जितने लोग हमारे पास हैं उतने बना लेते हैं, ए बी सी डी और ई। ग्राफ कैसे कि हम लाइन खींच के बनाएंगे। कह रहा है ए बी से लंबा है, तो अगर मैं बी को यहां तक रखूं तो ए इससे लंबा है, चाहो तो छोटी कर लो, थोड़ी सी फालतू कर लो बस, ठीक है। ए बी सी ए से लंबा है तो सी कहीं ना कहीं ए से भी लंबा जाएगा। डी ई से लंबा है, अब डी ई से लंबा है तो अगर ई यहां है तो डी इससे लंबा होगा, लेकिन क्या कहा है, डी ई से तो लंबा है लेकिन बी से लंबा नहीं है, बी से छोटा है, मतलब डी जो है बी से छोटा ही है। तो हम क्या करेंगे, ई को हम बना लेते हैं बिल्कुल छोटा सा और इसे बना लेते हैं यहाँ पे, क्योंकि ये जो है भाई आपका बी जो है वो डी से बड़ा है। अब देखो पांचों नंबर आ गए, हमें पूछा क्या है तो बताइए इनमें सबसे लंबा कौन है। अब मुझे बताओ सबसे लंबी बिल्डिंग किसकी, सी की। सबसे छोटा पूछता तो सबसे छोटी बिल्डिंग किसकी, ई की। तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा यहाँ पे। तो ऑप्शन नंबर ए मुझे राइट आंसर दे रखा है, ऑप्शन ए में क्या है, सी। तो सी मेरा क्या हो जाएगा राइट आंसर, जो कि है ऑप्शन नंबर ए आपका। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, एक पंक्ति में राजेश आरंभ से सत्रहवें स्थान पर है तथा वरुण अंत से उनतीसवें स्थान पर है। यदि उन दोनों के बीच में सात लोग बैठे हैं तो पंक्ति में लोगों की अधिकतम तथा न्यूनतम संख्या ज्ञात कीजिए। मतलब इस बार आपसे दोनों पूछ लिया, मैक्सिमम नंबर भी पूछ लिया और मिनिमम नंबर भी पूछ लिया। ठीक है, मैंने आपको दोनों ही क्वेश्चन अलग-अलग कराए हैं। तो दोनों क्वेश्चन जो हैं आपके किस अप्रोच से होते हैं कि अगर मुझे मैक्सिमम निकालना है तो मैक्सिमम के लिए तो मैंने आपको सिंपल फंडा बताया था कि आप सारे नंबरों को जोड़ देंगे। कि अगर मुझे मैक्सिमम संख्या निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, कैसे बनेगा। देखो डायग्राम भी मैं बना देता हूं कि पंक्ति में राजेश प्रारंभ से सत्रहवें, तो जो मैक्सिमम का डायग्राम बनता है वो इस तरीके से बनेगा कि भाई राजेश जो है वो स्टार्टिंग से सत्रहवें नंबर पे है, वरुण लास्ट से उनतीसवें स्थान पे है। तो वरुण जो है आपका वो लास्ट से कितने नंबर पे है, उनतीसवें स्थान पे है। सात लोग इनके बीच में बैठे हैं, तो अगर मैं बिठाऊं एक दो तीन चार पांच छह और एक सात, सात लोग इनके बीच में बैठे हैं, नंबर डाल देते हैं चलो हम। तो पंक्ति में लोगों की अधिकतम, तो अधिकतम में क्या करना है आपको, सब नंबरों को प्लस कर देना है। तो सत्रह और तीन बीस, चार चौबीस, दस चौंतीस, दस चवालीस और छह पचास और तीन तिरपन। तो अगर मैं सत्रह प्लस सात प्लस उनतीस को करता हूं तो तीस और छह छत्तीस, दस छियालीस, चार पचास और तीन तिरपन। तो आंसर क्या आ जाएगा मेरा, तिरपन। ऑप्शन है तिरपन, सत्तावन, उनसठ, पैंसठ। देखो यहीं से ही मेरा क्वेश्चन हो जाता है, आंसर तो मेरा ए ही बनना है, लेकिन हम क्या करेंगे, हम अभी न्यूनतम वाला केस भी सोल्व कर लेते हैं। मिनिमम अगर आपको निकालना है तो मिनिमम निकालने के लिए मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, क्या बताया था कि भाई स्टार्टिंग यानी कि आरंभ से।
कोई संख्या प्लस अंत से कोई संख्या माइनस बीच की कोई संख्या जो भी हमें दी गई हो और माइनस कितना करेंगे, दो करेंगे। इस तरीके से हम मिनिमम वाला केस भी सोल्व कर सकते हैं, क्योंकि देखिए जो परेशानी आती है वो किसमें आती है, मिनिमम वाले में ही आती है, मैक्सिमम वाला तो बड़े आराम से हो जाता है। अब आरंभ से राजेश कौन से नंबर पे है, सत्रहवें स्थान पे, प्लस अंत से वरुण कौन से नंबर पे है, उनतीसवें स्थान पे, माइनस बीच में कितने लोग बैठे हैं, सात और माइनस दो, तो ये बन जाएगा आपका सत्रह प्लस उनतीस माइनस सात और दो कितना, नौ, नौ से ये कट जाएगा सत्रह प्लस बीस कितना बन जाएगा, बीस दस तीस और सात सैंतीस। तो यहाँ पे न्यूनतम नंबर कितना है हमारा, न्यूनतम नंबर हो जाएगा सैंतीस। अधिकतम कितना आया था, अधिकतम आया था हमारा तिरपन। तो मैंने पहले ही कहा था कि तिरपन, क्योंकि हमारा देखिए अधिकतम वाली जो केस है वो केवल एक ही ऑप्शन में दे रखा है तिरपन, तो आंसर क्या बनेगा हमारा तिरपन और सैंतीस। मतलब पंक्ति में मैक्सिमम कितने लोग हैं तिरपन और मिनिमम कितने लोग हैं आपके सैंतीस। तो मैक्सिमम आंसर तिरपन होगा और मिनिमम आंसर जो होगा हमारा वो बन जाएगा थर्टी सेवन। क्लियर है बातें? देखिए उम्मीद करता हूं मैं आपको बहुत अच्छे से चीजें समझा पा रहा हूं और जो आप एग्जाम की, जिस एग्जाम की भी आप तैयारी कर रहे हैं उस एग्जाम में कहीं ना कहीं आपको ये चीजें बेनिफिशियल रहेंगी। तो रैंकिंग टेस्ट से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो मैंने आपको कल की वीडियो और आज की वीडियो में पूरा का पूरा डिस्कस कर लिया है। तो इस वीडियो पे ही हम अपने चैप्टर को रोक देंगे। छोटा सा चैप्टर है, इससे ज्यादा क्वेश्चंस नहीं बनते हैं। आप कोई भी अपना प्रीवियस बुक भी उठाओगे उसमें भी आप देख लेना दस बीस तीस चालीस पचास तक ही क्वेश्चन मिलेंगे। अगर और कंपैरिजन करोगे तो औरों में आपको डेढ़ डेढ़ सौ दो दो सौ क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो इससे जो क्वेश्चन बनते हैं वो एक आधा एक आधा क्वेश्चन बनता है और जो भी बनता है वो उस टाइप का मैंने क्वेश्चन आपके सामने सोल्व कर दिया है। तो क्या अप्रोच होनी चाहिए क्वेश्चन को सोल्व करने की, वो सारी की सारी चीजें हमने डिस्कस की हैं। मैं फिर से एक बार दोहराऊंगा, कंटेंट अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देंगे। क्यों? क्योंकि देखिए हमें भी जो Motivation मिलता है वो आपके लाइक्स और कमेंट से मिलता है। अगर आपको अच्छी लग रही हैं चीजें तो आप कमेंट जरूर कीजिए ताकि हमें भी हौसला मिलता रहे। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर। अगर आपको कोई स्पेशल स्टार्ट कराना है अपने एग्जाम्स के रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं कि नेक्स्ट चैप्टर हमें कौन सा चलाना चाहिए। नहीं तो फिर मैं देख लूंगा जो भी मुझे लगता है सूटेबल चैप्टर है जिससे ज़्यादा वेटेज बनता है आपके एग्जाम में, वो हम चैप्टर नया शुरू करेंगे। तो वीडियो पे अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेंगे और अगर आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं हमारे तो टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएंगे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिंक जो है उसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और जो लास्ट पार्ट है इसका, यानी कि फर्स्ट पार्ट जो हमने डिस्कस किया है उसका लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में डलवा देंगे ताकि आपको ढूंढने में कोई दिक्कत ना हो। Thank you.